नमस्कार, News18 बिहार झारखंड देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ रुचिका राज। अगर आप भी गाड़ियों को इस्तेमाल करते हैं और पेट्रोल डीजल के बढ़ते दाम से परेशान हैं तो ये खबर अब आपके लिए है, क्योंकि अब पेट्रोल और डीजल के दाम में गिरावट आने वाली है। जी हाँ, सही सुन रहे हैं आप। आपको भी पता होगा कि कई सारी राज्यों में विधानसभा के चुनाव इस वक्त चल रहे हैं। ऐसे में कई सारी चीज़ों के दाम घटा दिए गए हैं, खासकर पेट्रोल डीजल के दाम अब घटने वाले हैं। कितना पेट्रोल और डीजल का दाम घटेगा, आइए इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देते हैं। दरअसल हरियाणा और जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के बीच पेट्रोल डीजल के सस्ता होने की उम्मीद एक बार फिर से बढ़ गई है। सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को पेट्रोल और डीजल की कीमतों में दो से तीन रुपये प्रति लीटर की कटौती करने की गुंजाइश मिली है, क्योंकि कच्चे तेल की कीमतों में हाल के सप्ताह में आई कमी से पेट्रोलियम कंपनी के वाहन ईंधन पर मुनाफे में सुधार हुआ है। आपको बता दें कि आज ब्रेंट क्रूड का नवंबर वायदा शून्य दशमलव सात सात प्रतिशत से गिर करके इकहत्तर दशमलव शून्य पाँच डॉलर प्रति बैरल आ गया है, जबकि डब्ल्यू टी I crude में sixty seven point one two dollar प्रति बैरल पर आ गया है। आज ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने पेट्रोल डीजल का रेट अपडेट किया है, लेकिन उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। देश में आज सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल पोर्ट ब्लेयर में है। यहाँ एक लीटर पेट्रोल की कीमत बिरासी दशमलव चार दो रुपये यानी कि eighty two point four two रुपये और डीजल की कीमत की अगर हम बात करें तो अठहत्तर दशमलव शून्य एक रुपये है। अब आपको बताते हैं कि क्यों पेट्रोल और डीजल के रेट कम होने की उम्मीद जताई जा रही है। दरअसल कच्चे तेल की कीमत सितंबर में औसतन 74 अमेरिकी डॉलर प्रति बैरल थी, जो कि मार्च में 83 से 84 अमेरिकी डॉलर प्रति बैरल थी। पेट्रोल और डीजल की कीमत में आखिरी बार दो रुपये प्रति लीटर की कटौती की गई थी। अब आपको बता देते हैं कि 100 डॉलर तक पार ये कच्चा तेल गया था। ये वक्त कोरोना का था। कोरोना की वजह से जब आ, मार्च 2020 में कीमत कीमतें दो दशक निचले स्तर यानी कि 19.9 19.9 डॉलर तक गिरी, तब से कीमतों में तेजी से वृद्धि हुई है। मार्च 2022 में कीमतें 2014 के बाद पहली बार 100 डॉलर को पार कर गई और जून 2022 में दशक के उच्चतम स्तर 116 डॉलर प्रति बैरल पर पहुंच गई। भारत में पेट्रोल और डीजल की कीमतें को क्रमशः वर्ष 2010 और 2014 तक नियंत्रण मुक्त किया गया था। वर्ष 2017 तक ऑयल मार्केटिंग कंपनी ने हर 15 दिन पर दामों में बदलाव किया और तब से कीमतों को दैनिक रूप से संशोधित किया जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐसा ज़रूर कहा गया था कि आगे पीछे आप दाम को कर सकते हैं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, वो चलता रहा। लेकिन एक बार एक फिर से खबर ये सामने आ रही है कि पेट्रोल और डीजल के दाम में गिरावट आ सकती है। अब कितनी गिरावट आएगी ये भी आ, देखना है, लेकिन फ़िलहाल जो जो लोग ज़्यादा गाड़ियों का इस्तेमाल करते हैं, कच्चे तेल का इस्तेमाल करते हैं, उन लोगों के लिए अच्छी खबर है कि एक बार फिर से सस्ता होने वाला है पेट्रोल और डीजल। और भी इसी अपडेट के लिए बने रहिए News18 बिहार झारखंड के साथ।